नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। दिल्ली अध्यादेश को विधेयक के रूप में पारित करने के लिए लोकसभा में चर्चा हुई। 11 दिन बाद ही सही गतिरोध टूटा और चर्चा शुरू हो गई। दिल्ली विधेयक वही है जिसके जरिए सुप्रीम कोर्ट ने जो अधिकार दिल्ली की केजरीवाल सरकार को दिए थे, उन्हें एक अध्यादेश के जरिए केंद्र सरकार ने पलट दिया था। विधेयक पर चर्चा के दौरान गृह मंत्री अमित शाह ने कई उदाहरण दिए, जिनसे ये साबित करने की कोशिश की गई कि दिल्ली पर केंद्र सरकार का भी उतना ही अधिकार है जितना राज्य का, क्योंकि दिल्ली न तो पूरी तरह केंद्र शासित प्रदेश है और न ही पूरी तरह राज्य का दर्जा उसे प्राप्त है। दिल्ली के बारे में कानून बनाने का अधिकार हर हाल में केंद्र सरकार को है। शाह का कहना था कि दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने अपने आदेश में जो कुछ कहा था उसका मनपसंद हिस्सा पढ़कर विपक्ष या आप सरकार अपना अधिकार जताने निकल पड़ी थी। उसे पूरा आदेश अच्छी तरह पढ़ने की जरूरत है। उल्लेखनीय है कि चूंकि दिल्ली में केंद्र सरकार की संपत्ति सर्वाधिक है, इसलिए पूर्व में पंडित नेहरू, सरदार पटेल, चक्रवर्ती राजगोपालचारी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर भी दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा देने का विरोध कर चुके हैं। वैसे भी केंद्र में कभी भाजपा की सरकार रही और दिल्ली में कांग्रेस की, कभी केंद्र में कांग्रेस की सरकार रही और दिल्ली में भाजपा की, लेकिन अधिकारों को लेकर इस तरह झगड़े कभी नहीं हुए। दरअसल जब से दिल्ली में आप पार्टी की सरकार आई है, तभी से सरकारों के बीच अधिकारों के झगड़े बढ़ गए हैं। गृह मंत्री का कहना है कि आप पार्टी की सरकार सेवा की बजाय झगड़ों में ज्यादा भरोसा करती है। यही वजह है कि पहले की सरकारों की बजाय इस बार अधिकारों के झगड़े बढ़ गए हैं। खैर, गुरुवार के सत्र में पक्ष विपक्ष के बीच बड़ा सामंजस्य दिखा। ये संसदीय लोकतंत्र के लिए अच्छा संकेत रहा। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला लगातार सदन में हो रहे हंगामे से नाराज होकर कुछ दिन पहले सदन छोड़कर चले गए थे। उन्होंने कहा था कि अब मैं सदन में तभी लौटूंगा जब शांत वातावरण में चर्चा शुरू होगी। गुरुवार को भी वे सदन में नहीं आए थे। फिर विपक्ष के नेता अधीर रंजन चौधरी ने आसंदी पर बैठे कार्यकारी अध्यक्ष से स्पीकर के बारे में पूछा और कहा कि वे हमारे आदरणीय हैं, हमारे रक्षक हैं। अब सदन सुचारू रूप से चल रहा है, इसलिए उनसे कहिए कि वे वापस अपनी जिम्मेदारी संभालें। इसके बाद स्पीकर ओम बिरला आसंदी पर लौट आए और सदन में चर्चा चलती रही, कोई हंगामा नहीं हुआ।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।